नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो के अंदर हमने ईथर के सामान्य जानकारी और ईथर की जो संरचना और बंधन और उसका आईयूपीएसी नाम पढ़ लिया था। आज हम ईथर के विरचन की जो विधि है के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। विधि है वो है एल्कोहलों के निर्जलीकरण से। अल्कोहल ज़्यादा मात्रा में लिया जाता है। एल्कोहलों के आधिक्य को अगर अम्ल के साथ गर्म कर दें तो ईथर बनते हैं। मतलब इसमें जल का अणु है, ये OH और ये H, ये जल का अणु बना देगा और R O R, ये ईथर हमें प्राप्त हो जाएगा। अगर हम एल्कोहल को निम्न ताप पर निर्जलीकरण करेंगे तो ईथर बनेंगे और यदि उच्च ताप पर हम इसका निर्जलीकरण करेंगे तो उच्च ताप के निर्जलीकरण से एल्कीन बनेंगे। एल्कीन। एल्कोहल को निम्न ताप पर निर्जलीकरण करने पर ईथर प्राप्त होते हैं और उच्च ताप पर निर्जलीकरण करने पर एल्कीन प्राप्त होते हैं। देखिए ये C H two H five O H, ये एक एल्कोहल है और दूसरा एल्कोहल का अणु ये है। इसको अम्ल की उपस्थिति में हम क्या करते हैं, निर्जलीकरण करते हैं और इसका जो टेम्परेचर है लगभग 140 डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। तो C two H five O C two H five H two O, ये जल का अणु बाहर निकल जाता है और ये ईथर प्राप्त होते हैं। उच्च ताप पर इसका निर्जलीकरण किया जाता है, जैसे C two H five O H, और इसको उच्च ताप पर H two S O four ये एसिड है और 180 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर इसका निर्जलीकरण किया जाता है तो C H two C H two ये प्राप्त होगा, जो कि एक प्रकार का एल्किन है, एथीन है। ये कैसे प्राप्त होता है, देखिए हम C H three C H two O H इस एल्कोहल को हम इस प्रकार लिख सकते हैं और इसमें जो सी एच थ्री के अंदर एक हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन को ओ एच के साथ जोड़ देते हैं जिससे जल का अणु बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी सी एच टू बचा और यहाँ पर भी सी एच टू बचा। तो यहाँ से हाइड्रोजन हटने से ये जो बॉन्ड है डबल बॉन्ड हो जाएगा, क्योंकि एक हाइड्रोजन हटने से यहाँ एक इलेक्ट्रॉन शेष रहेगा और इसका ओ एच हटने से यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन शेष रहेगा, जो कि दोनों एक बॉन्ड का निर्माण कर देंगे। तो इस प्रकार ये क्रिया होती है।
क्रियाविधि, इसमें दोनों प्रकार की क्रियाविधि होती है, एस एन टू और एस एन वन, दो एस एन टू क्रियाविधि। इस क्रियाविधि में प्रथम जो पद होगा वो फास्ट होगा, जिसमें आर ओ एच जो एल्कोहल है वो प्रोटॉन ग्रहण करेगा और ये प्रोटॉन ग्रहण करके ये क्या करेगा, प्रोटॉन ग्रहण करके R O H two plus, ये जो प्रोटॉन है वो ओ एच के पास आ जाएगा और ओ एच टू पॉजिटिव ये प्राप्त होगा। पहले जो पद है उसमें तो ये क्रिया होगी और फिर दूसरा जो पद है उसमें क्या होगा, जो आपके पास ये जो R O H two positive प्राप्त हुआ है ये क्या करेगा, दूसरा जो एल्कोहल का अणु है, दूसरा एल्कोहल का अणु है उसके साथ ये संयोग करेगा आर एच टू प्लस। अब ये यहाँ पर जुड़ेगा और ये जो जल का अणु है ये बाहर निकलेगा। देखिए कैसे ये क्रिया थोड़ी धीमी गति से होगी। आर ओ, इस ओ के ऊपर एच पहले से जुड़ा हुआ है और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और आर यहाँ पर जुड़ेगा और साथ में जो जल का अणु था वो जल का अणु एच टू ओ के रूप में बाहर निकलेगा। इसमें जो प्रोटॉन है वो क्या करेगा, जल पर स्थानांतरित हो जाएगा। मतलब ये जो एच है इस जल पर क्या हो जाएगा, स्थानांतरित हो जाएगा। ये क्रिया भी क्या होगी, फास्ट होगी और आर ओ आर ये ईथर बन जाएगा और साथ में एच थ्री ओ पॉजिटिव ये बाहर निकल जाएगा। तो ये क्रिया होगी। अब इसको एक बार फिर से आप देख लीजिए, एस एन टू अभिक्रिया क्या है। यहाँ पर आर ओ एच एल्कोहल का अणु है, ये प्रोटॉन एच प्लस इससे क्या होगा, ग्रहण करेगा, मतलब प्रोटॉन को ग्रहण करेगा तो ये प्राप्त होगा। ठीक है, दूसरे पद में जो ये हमें प्राप्त हुआ था ये, ये क्या करेगा, आर ओ एच इस पर आक्रमण करेगा। एल्कोहल का जो दूसरा अणु है नाभिक स्नेह की तरह कार्य करता है और जो प्रोटोनीकृत एल्कोहल है, ये जो प्रोटोनीकृत एल्कोहल है इस एल्कोहल पर वो आक्रमण करेगा और इस प्रकार आक्रमण करके ये हमें प्राप्त होगा। से आक्रमण करेगा तो ये प्रोटोनीकृत ईथर प्राप्त हो जाएगा। अब ये प्रोटोनीकृत ईथर है उसमें जो प्रोटॉन है वो जल पर स्थानांतरण हो जाएगा और इस प्रकार ये बन जाएगा।
एस एन वन क्रियाविधि मतलब एस एन वन जो क्रियाविधि है ये केवल तृतीयक एल्कोहल ही दर्शाते हैं। एस एन वन अभिक्रिया है वो कौन दर्शाएंगे, थ्री डिग्री एल्कोहल ही दर्शाएंगे। तो मैंने ये थ्री डिग्री एल्कोहल लिया है, इसमें उसी प्रकार से ये क्या करेगा, प्रोटोनीकृत करेगा, मतलब प्रोटॉन जुड़ेगा इस पर, तो प्रोटॉन इस पर जुड़ेगा तो क्या बनेगा, पॉजिटिव। अब ये जो प्रोटोनीकृत एल्कोहल जो बना है इससे क्या बनेगा, एस एन वन अभिक्रिया में कार्बोनियम बनेगा, मर-, मतलब कार्बोकेटाइन बनेगा। अब वो कैसे बनेगा देखिए, ये प्रोटोनीकृत एल्कोहल है, ये क्रिया क्या होगी, स्लो होगी, ये क्रिया स्लो होगी। अब इससे बनेगा कार्बोकेटाइन आर पॉजिटिव और ये आर, मतलब ये जल का अणु था, ये क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, एच टू ओ ये बाहर निकल जाएगा। अब ये जो प्राप्त हुआ है ये कार्बोकेटाइन प्राप्त हुआ है। अब ये जो कार्बोकेटाइन है ये एल्कोहल के दूसरे अणु से क्या करेगा, अभिक्रिया करेगा, प्लस ये कार्बोकेटाइन है, ये एल्कोहल का दूसरा अणु है, या इससे ये क्रिया होगी जो फास्ट होगी। अब ये जो है ये, ये क्या करेगा, इससे जुड़ेगा। कैसे, देखिए ये जो प्राप्त हुआ है हमें ये प्रोटोनीकृत ईथर है। अब ये प्रोटोनीकृत ईथर के अंदर जो प्रोटॉन जुड़ा हुआ है ये प्रोटॉन जल के ऊपर क्या हो जाएगा, स्थानांतरित हो जाएगा। जैसे हम पहले एस एन टू में देखा था उसी प्रकार ये क्या हो जाएगा, स्थानांतरित हो जाएगा। R C R R O H C R R R, और ये पॉजिटिव था, ये क्या है, प्रोटोनीकृत ईथर है, और ये जल पर स्थानांतरित, इस प्रोटॉन का क्या हो जाएगा, जल पर स्थानांतरित हो जाएगा, और जल पर स्थानांतरित होते ही क्या बन जाएगा, आर थ्री, इसको तीन लिख दिया मैंने क्योंकि थ्री आर था, ओ, और इसके बाद में सी आर थ्री और साथ में एस थ्री ओ पॉजिटिव। तो ये जो प्राप्त हुआ है वो ईथर प्राप्त हुआ है। तो ये एक विधि थी जिसके द्वारा हमने क्या कर लिया, एल्कोहलों से ईथर प्राप्त कर लिया है।